देख रहे थे एल पी टेकनिशियन 2018 के कोस्टन पेपर CBT2 के कोस्टन पेपर देख रहे हैं जो की 11 सिप्ट में हुए थे आज देखेंगे 23, 12, 19 के 3rd सिप्ट के कोस्टन पेपर अगर इसका पीडियाप लेना चाहते हैं आज उससे आगे देखेंगे देखेंगे आज का पहला कोस्टन क्या कर रहा है कि परसीद पेंटिंग महसाद सूर के पेंटर का नाम क्या है तो उसका पेंटर का नाम क्या है उसका पेंटर का नाम है तयव महता क्या नाम है तयव महता तयव महता अगला कुस्टन क्या कर रहा है थोड़ा सा जूम कर देते हैं लेटर छोटा है किसी भी भार को अस्थांतरित करने के लिए किया गया परियास 15 यूनिट है और मसीन दुबारा किया गया कार तीन है तो भार ग्यात करे तो क्या कर रहा है कि भार ग्याद करे यह जो परियास किया गया है परियास किया गया है यह कितना यूनिट है पंदरा यूनिट है ठीक अब मसीन द्वारा लाब यानि मसीन से जो काम किया गया मसीन द्वारा लाब या अंतरिक लाब इसे करते हैं ते कितना है तीन तो पूचा है कि भार ग्याद करें तो भार बड़ावर क्या होता है भार बड़ावर होता है परियास इंटू यांतरिक लाब परियास इंटू यांतरिक लाब तो परियास कितना दिया हुआ है परियास दिया हुआ है 15 यूनिट यांत्री कलाब कितना हुआ था तीन पंदरा गुना तीन कितना हो गया पईतालेस यूनिट राइट एंसर क्या जागा पईतालेस यूनिट अगला कॉस्ण दिये गए चीत्र को बनाने में नियुनतम कितनी रेखा की जरूरत है पूछ रहा है कि ये चीत्र बनाने में नियुनतम कितनी रेखा की जरूरत है तो देखे पहले किस तरह क्या गया है इस तरह क्या गया है पहले कितना हो गया तीन रेखा हो गया ठीक है उसके बाद एक उपर से ड्रो किया गया है तो एक रेखा और हो गया चार, अब क्या किया गया, इसको यहां से मिलाया गया, यहां से मिलाया गया, टोटल कितना हो गया, दो, अब क्या किया गया है, कि एक रिखा यहां से आगे तक गया है, एक रिखा यहां से आगे गया है, एक रिखा यहां से आगे गया है, तोटल कितना हो गया, दो, अब क्या किया गया एक रेखा को उपर से मिला दिया गया एक और ठीक है अब क्या किया गया है कि एक रेखा को यहां से मिलाया गया एक रेखा को यहां से मिले गया ते कितना हो गया दो ठीक है अब तोटल गिन देंगे, अब तोटल क्या करेंगे, गिन देंगे, तीन एक चार, चार दू छे, छे दू आठ, आठ एक नो दू, एक ग्यारा, टोटल लाइन की संख्यां कितना ओगिया, एक ग्यारा लाइन की संख्यां, ओप्सन नमबर, दो, एक ग्यारा, क्या करें एगला कुस एल और आई एक दुसरे के बगर में बेटे हैं ये दोना जहां भी बेटेंगे साथ में बेटेंगे ठीक है आई और के किनारे पर बेटा हुआ है आई और के क्या करा है कि किनारे पर बेटा हुआ है एक नोगया एक दू तीन चार क्या कराए कि I और K किनारे पर बेटा है या तो I यहां पर है या तो K यहां पर है ठीक है और दूसरा और एक फिगर बनेगा जिसमें यहां तो K होगा यहां पर I होगा अब क्या कराए कि L आई के साथ है L अगर I यहां है तो L यहां पर है आई अगर यहाँ है तो L कहा है यहाँ पे है अब तो बचा कौन एक ही बचा तो अब कर आए कि यहाँ पे तो जो खाली देगा वही बेटेगा कौन बेटेगा यहाँ पे जे बेटेगा यहाँ पे कौन बेटेगा तो जे बेटेगा कौस्ता ने पूछ क्या रहा है जे के बग इसके बगल में sitting arrangement का question था अगला question दो परती रोद 10 ohm और 20 ohm को स्रिंख ला यानि सीरीज में जोड़ा जाता है इसकी सही जगता में voltage की आप उर्टी 30 ohm दी जाती है तो 10 ohm बाले परती रोद की voltage क्या होगा क्या किया गया है देखेंगे पहले आराम से question ठीक है आराम से देखेंगे यह voltage हो गया इसके इतना बोल्ट जोड़ा हुआ है इसमें 30 बोल्ट के बैटरी से जोड़ा हुआ है यह ohm है r1 हो गया कितना 10 ohm और r2 कितना दिया हुआ है 20 ohm दिया हुआ है ठीक है तो पूछा क्या गया है पूछा गया है 10 ohm की भोल्टता क्या होगा ठीक है तो यहां से हम total r resistance निकाल सकते हैं total r बराबर हो जाएगा r1 पलस r2 r1 कितना है 10 r2 कितना गया 20 total कितना होगा 30 ohm 30 ohm अब क्या करा है कि voltage निकालने के लिए ठीक है तो हम लोग जानते हैं कि i बराबर क्या होता है b by r i बराबर b by r i बराबर b by r तो b कमान कितना है 20 r कमान total कितना है 30 एक कर जाएगा कितना बार में एक बार में यानि कि i का value कितना आजाएगा 1 ampere कितना आजाएगा 1 ampere यहां तक कोई दिकत नहीं होना चाहिए अब आगे क्या करा है कि आगे करा है 10 ohm का परतिरोध क्या होगा 10 ohm का परतिरोध क्या होगा 10 ohm का voltage का परतिरोध क्या होगा voltage बराबर b बराबर क्या होता है i r b बराबर क्या होता है i r i का value पिछले क्या निकाले थे 1 ampere I का value कितना निकालेते हैं R का मान कितना है 10 ohm के लिए पूछा है तो 10 ये कितना हो जगा 10 voltage 10 volt B का value क्या होगा 10 volt अगर 20 के लिए भी पूछता है तो 20 के लिए भी वही आता है क्यांकि I का मान यहां भी एक ही आता अगला कुस्ण दिये गए कौन से सिधान्तिक निश्चित तल अक्ष या बिंदू अस्तान की वे क्या करता है जो जी डी ओटी या आयाम साहिता को भी संदर्वित करता है तो क्या होगा तत्य टेंडम अगला कुस्वन भारतीरी जब बेंक के पहले गवर्नर कौन थे भारतीरी जब बेंक के पहले गवर्नर कौन थे ये इसमीद क्या नाम था ये इसमीद भारती बेंक का या RBI का अगर बात करें तो ये भारत का सबसे बड़ा बेंक और भारत सरकर का बेंक है RBI का राश्टिकरन कब क्या गया था तो 1949 में क्या गया था बेंको का बेंक काते हैं इसे अगला कुशन निमलिकित समीकरन को सही बनाने के लिए कौन से दो चीन को आपस में बदलना चाहिए इसमें दो ही ओप्सन दियावा है तो तिसरा ओप्सन हो जाएगा तिसरा ओप्सन हो जाएगा गुना और घटा चौथा ओप्सन हो जाएगा प्लस और घटा प्लस और घटा ठीक है तो पूछ रहा है कि कौन सा चीन चेंज करना होगा अगर तीन से भाग देते हैं तो तीन यहां पर जाएगा कितना आर्दूना शोल्ला और तीन उननीस में पांच जाएगा पंदर जाएगा तो दो नहीं आएगा तो क्या कह रहे हैं उप्सन चार रखके देखते हैं पलस के जगे हम घटा घटा के जगे हम पलस यहां पलस है तो घटा यहां घटा है तो पलस अब करके देखते हैं तीन से भाग देते हैं तीन कितना हो गया यहां पर कितना हो जागा पलस पंदरा इचकल टू यह दोनों को जोड़ देंगे कितना हो गया अठारा माइनस सुल इचकल टू यानि कि option number D सही है पलस और घटा को आपस हैं बदलने से राइट एंसर आएगा option number D अगला कुस्षन निमलिके में इकाई अंक क्या होगा इकाई अंक पूछ रहा है अगर आप unit digit पर होगा इकाई अंक तो वहां पर पर है जरूर होगे पर है जरूर होगे कि अगर दो तिन साथ या आट रहे इसके उपर जितना भी power है बेस अगर यह रहे ठीक है इसके उपर कुछ भी power है तो उसको power को 4 से भाग देना है और जो 6 बचे इसके उपर रख देना है ठीक है जैसे यहाँ पर 3 है तो 3 पर power कितना है 3 पर power 66 तो 66 को 4 से भाग देना है 4 से भाग देना है कितना है 15 बचेगा यानि कि 17, 16, 16, 64 बचेगा कितना दो इस दो जो बचेगा तो इस तीन के ऊपर रखना है इस दो सेज जो बचेगा उसका यूज करना है तो ये कितना हो जाएगा? नो हो जाएगा तो यूनिट डिजिट इसका हो गया नो फिर उसी तरह अगला का तो ये दो, तीन, साथ, आठ के लिए था अगर किसी के लास्ट में अगर किसी के लास्ट में एक, पांच और छे हो जाए तो यूनिट डिजिट में कोई भी चेंज नहीं होगा उसका यूनिट एक रहेगा तो एक, पांच होगा तो अब देख लेते हैं आएगा वो तो 3 पर power 2 अब आया ता 6 तो 9 हो गया इनिट डिजिट 9 उसके बाद क्या करा है एक तालिस 6 पर power एक तालिस क्या बताया थे की 1 5 और 6 रहने पर इनिट डिजिट होई होता है तो 6 पर power कुछ भी रहे तो कितना हो जागा 6 ही होगा तो यह हो गया च्छी ही, कितना हो गया? नूचा के चववन चववन में क्या गया इनिट जी डिट? चार अब क्या बचा है? 13 रह साथ पर पावर साथ भी आता है, साथ के उपर 13 है तो साथ में जो 13 है, 13 को क्या करेंगे? चार से भाग देंगे तो 13 चो के 52, 7 पर पावर कितना हो गया एक, किसी भी संक्या पर पावर एक रहे तो उसका वेलू एक ही होता है और यहां से कितना है, 4, यहां से 4, यहां से कितना हो गया, 7, 7 चो के 28, 28 का unit digit क्या है, 8, तो इसका भी unit digit क्या हो जाएगा, 8 याद यही रखना है, कि संक्या, 2, 3, 2, 3, 7, 8 रहे, इसके उपर जो भी पावर रहेगा, उसको क्या करेंगा, 4 से भाग देंगा, 8 से इसको रखेंगा अगर 1, 5, 6 रहे, तो जो भी रहेगा, वही एंसर हो जाएगा, जैसे 5 पर पावर 250, तो इसका unit क्या हो जाएगा, 5 ही हो जाएगा अगरा कुस्टन, किसी समागरी का मान जितना अधिक होगा, उतना ही तेजी से उसमा का संचालित करेगा, गुप्त चालकता इसका उतना ही अधिक होगा अगरा कुस्टन, लंबाई आर, क्या कर रहा है, लंबाई एल, तिर्जिया आर, और परतिरोद आर के उसी समागरी की बनी आधि लंबाई वाले, परतिरोद की तिर्जिया, तार का परतिरोद कितना होगा काराय की तिर्जिया यानि की आधि कर दिया जाए, तो उस तार की परतिरोद क्या होगा, तो परतिरोद 2 गुना होगा, क्योंकि आर जो है, डिपेंड करता है, किसी भी तार के काट छेतर पर, यानि की पाई आर स्क्वाइर पर, अगर इसका मान घटेगा, तो इसका मान करेंगे एक वाइट टू करेंगे तो ये टू से इदर मल्टिप्ला यानि कि टू आर हो जाएगा तो राइट एंसर क्या जाएगा टू आर गिरती वी बस्तू में अपने की सुरक्षा के लिए निर्देशी चेतर में जूते पहने चाहिए तो ये बहुत ही आसान कुस्षन है करा है कि कहीं को बस तू गिरने की संभावना है तो अपने पैर में क्या पहनते हैं जूता कहां पहनते हैं पैर के पंजे में पहनते हैं आँक में कोई जूता नहीं पिनता, सर में नहीं पिनता, कान में नहीं पिनता, तो राइट एंसर क्या हो जागा, पैर के पंजे पर, अगला कुस्वन, दो हवाई जहाज, दो हवाई जहाज, ई और एप एक अस्थान से उरते हैं, कह रहा है, दो हवाई जहाज है, जो अस्थ शिर्म, ई और एफ से एकफी जगहसे उँरते हैं झी, 7 km की ओर, ई जो है-, 7 km की ओर, 8 मतलब नीचे, नीचे मुरता है, और 15 km चलता है, ठीक है और इसी बीच एफ, 11 km पूर्व की ओर उँरता है, ये किदर उरता है पूर्व की ओर कितना तो 11 किलो मीटर उड़ता है और कहता है कि फिर दायम उड़ता यह जब दायम उड़ेगा तो कहा हो जागा यह भी आज़ेगा नीचे तो पूछता है कि E के संदर में एप की इस्तिति क्या है E के संदर में एप का इस्तिति क्या है एप के बारे में पूछ रहा है ठीक है तो ये क्या हो जागा पंदरा ये भी पंदरा ये भी तो क्या हो जागा ये जो टोटल है 18 km हो जागा अब क्या होगा कि एप इस से एप इस से कितना है पस्चीम है कितना है किस दिशा में है पस्चीम उप्सान नमबर 4 सही होगा 18 किलोमीटर पस्चीम की ओर है अगला कुस्टन एक सेनी दी गई है जिसमें एक पच छुटा हुआ है उस सेनी में पूरा करने के लिए निमलिकित में कौन सा उचित बेख्या होगा तो यहां पर किया क्या गया है कि एक जीरो हट रहा है उसके बदला एक सा रहा है यहां पे दो एक सा रहा है यहां पे तीन एक सा रहा है यहां पे चार एक सा रहा है तो अगला में कितना एक स हो जाएगा पांच एक दू तीन चार पांच तो ऐसा उप्सन जो है वो सही होगा option number 2 अगला कुशन किस भारते किर्केटर को 2018 में पदम विभूशन पृष्कार से सम्मानित किया गया किसे दिया गया है 2018 में MS धोनी को दिया गया है MS धोनी को दिया गया है अगर पदम विभूशन की बात करें तो ये कब से दिया जाता है तो यह 1954 से दिया जता है राष्टपती के दुवारा अगर भारत का सरवोच्चम तो भारत रतन है लेकिन अगर यह दूसरा पुछे तो यही है पदम हुरुशन सबसे बड़ा पुरुशकार होता है सकेंड लार्ज पुरुशकार है ठीक है अगर सचीन तंदुलकर की बात करें तो सचीन तंदुलकर को 2014 में भारत रतन दिया गया था कब दिया गया था 2014 में भारत रतन दिया गया था बिराट कोली की बात करें तो बिराट कोली को 2013 में अरजुन पुरुशकार दिया गया था 2017 में पदम सिरी और 2018 में राजीव गांधी खेल रत्न दिया गया था अगर सौरब गांगुली की बात करें तो सौरब गांगुली को 2004 में पदम सिरी दिया गया था अगर खेल के छेत्र में सबसे पहले पदम विवुसन किसे दिया गया था तो ओ दिया गया था बिस्वनात आनंद को 2007 में पदम बिवुसम दिया गया था अगला खुशन नमलिके तुम्हें कौनसा वेन आरेक भारतीय चिकित्सक और इस्तरियों के बीच संबंद दर्षाता है भारतीय चिकित्सक और स्तरी माल दते हैं यह हो गया भारतीय इस्तिरी भी हो गया ठीक है इंडियन इस्तिरी और चिकित्सक डॉक्टर तो ओप्सार नमबर चार सही होगा अगला कुस्टन समुद्र के पानी के अस्तर को बरना ये गटना मुखरूप से गुमतीवी पीर्थवी के गुरुत्वा कर्शन परवा के कारण होता है चन्द्रमा पीर्थवी के चार ओर क्या गुमता है चन्द्रमा उसके कारण होता है अगर देखा जाए कि पीर्थवी पर कब आता है लगू ये क्या करता है ये समग जुआरभाटा जब पीर्थवी चन्द्रमा और सूरि तीनो एक ही लाइन पे होता है इस्टेट लाइन पे तो जूआरभाटा मैक्सिमूम बडाबला आता है एक दिन में जुआर भाटा दो परकार के आते हैं एक चांदरमा के कारण एक अपकंद्रिय बल के कारण जब जुआर भाटा जब आता है तो उस दिन क्या होगा या तो पुर्निमा होगा या उस दिन क्या होगा अवस्या होगा ठीक है जब लगू ज्वार भाटा आता है तो चंद्रमा पिर्थवी असूर ये एक दूसरे से सम कोन में होते हैं क्या होते हैं सम कोन में होते हैं तो उस दिन चोटा ज्वार भाटा आता है लहर में उड़ता है एक class liver का परियास दिशा में होता है correct एक class का दिशा यानि कि liver 1 का दिशा कैसा आता हमेशा एक दिशा में होता है कैसा आता है एक दिशा में जैसे मान लेते हैं यहाँ पे क्या हो गया load हो गया ठीक है यहाँ पे क्या हो गया force हो गया यहां पर इसे आयास करते हैं, जो ओ लगा हुआ है, जैसे कि इसका एक्जम्पल हो जाएगा, साइकिल का ब्रेक, तराजू, ठीक है, नेल कटर, कईची, पिलास, यह सब एक ही दिसा में, जहां बल लगा रहे हैं, लोड वहीं पर हैं, ठीक है, इससे तब क्या करते हैं, वन ल सुरोत किसी परिपत में धारा आई को बनाए रखता है, तो टी में सुरोत द्वारा परिपत को भेजी गई उर्जा क्या होगी, तो यह उर्जा क्या होगा, भी, आई, टी होगा, क्योंकि वर्क ब्रावर होता है, क्यू इन्टू, वर्क ब्रावर होता है, क्यू इन्टू, B, क्या होता है, W बरावर Q इन्टु B, इसी को convert में कर देंगे, Q बरावर क्या हो जाएगा, I, T इन्टु B, option number 2 सही है, अगला question, 10 दिन में एक काम का 2 बटा 5 हिसा पूरा करता है, करा A, किसी काम का 10 दिन में 2 बटा 5 हिसा काम करता है, तो पूरा काम कितना दिन में करेगा, तो 10, 5 बटा 2, 5 बार में करता 25 दिन में, यानि कि पूरा काम कितना दिन में करेगा, 25 दिन में, B. दस दिन में उसी काम का एक बटत दो काम करता है तो B करा है कि उसी काम का दस दिन में आधा काम करता है तो पूरा काम करने में कितना लगेगा 20 दिन तो 5 दिन मिलकर काम करते हैं उसके बाद एक काम छोड़कर चला जाता है तो सेस काम पूरा करने में B को कितना दिन लगेगा कुछ नहीं है सवाल का लगुत्तम ले लेंगे कितना हो जागा एक सो ये कितना बार में चार बार में ये कितना बार में पांच बार में यानि कि एक दिन में कितना काम हो रहा है नो काम और दोनों मिलकर कितने दिन काम करते हैं तो पांच दिन करते हैं तो पांच से गुना कर दें कितना काम हो गया 45 काम हो गया बचा कितना एक सो में 45 चला गया तो कितना बचेगा 55 काम बचा है 55 काम बचा है तो अभी एक काम करेगा कौन कौन करेगा ये तो चला गया ये नहीं करेगा तर एक काम कौन करेगा B तो पॉच पन वटे 5 फ़टे 5 कितना हो गया 11 दिन लगेगा B को कितना दिन लगेगा 11 दिन लगेगा अगला कुस् tua एक B करेथा अपने कार्याले से रावाना होकर अपनी गारी से दो किलो मिटर पूर्व की ओर चलता है मान लिए इसका ओफिस है यहाँ पर करता है पूर्व की ओर पूर्व किदर है इदर दो किलो मिटर चलता है फिर उत्तर की ओर मुरता है उत्तर किदर हो जाए उपर उपर मिलकर कितना चलता है साथ किलो मिटर चलता है इसके बाद वो अपने दाईं और मुरता है दाईं मतलब इधर मुर के कितना चलता है छे किलो मिटर चलता है वंट में वो दक्षिन के और मुर कर साथ किलो मिटर चलता है इधर कर रहा है साथ मिटर चलता है तो अपने अरामबिक इस्तिती से अब कहां है तो रासे यहां पर मिश्टे को आई बाई और कहेगा तो फिर यहां मूड़ेगा फिर इधर तो यह कितना आगया दू और इधर कितना गया छे टोटल दूरी कितना आगया, 8 किलोमीटर कहां यहां से, पूर्वी की दिशा में है, किदर है, पूर्वी की दिशा में, option number C सही है, अगला कुसम, पाई चार्ट में कमपनी विवा, विविन खर्चों पर परतिसत परदर्शित कर रहा है, चीतर में अध्यान और उनिम्न प्रस का उत्तर दे, यदि कूल कर्च 25,000 है, कूल कर्च 25,000 है, तो ब्याज में लगवा, कितना परतिसत ख्याच किया गया है, ब्याज में, इसनों ने कितना इंट्रेस्ट में दिया है, तो 10 परसेंट, तो 25,000 का 10 परसेंट निकाल लेंगे, 10 वट्टे, 10,10,10,10,10, 10, cancels कितना ह क्या जागा option number C क्योंकि interest में कितना कर्च किया था 10% अगला question कोई motorcycle 36 km परती घंटा की दफतार से 1000 मीटर दूरी तैक करता है तो इस दूरी को तैक करने के लिए motorcycle दौरा कितना समय लिया गया है second में बताना है क्योंकि question क्या कर रहा है second में पूछ रहा है यहां पर second में ठीक है कितना kilometer 36 तो इसको हम meter per second बदल लेंगे क्योंकि meter में दूरी तैकिया है तो 36 को कैसे बदलेंगे तो 5 बटे 18 से गुना कर देंगे तो इसका चाल कितना हो गया 10 meter per second यानि कि 10 meter per second तो चाल बड़ावर क्या हता है चाल बड़ावर हता है दूरी बटे समय इसको चाल निकालना था ठीक है अब यहां से चाल पता चल गया है हमको क्या पुछा है समय समय निकालना है ठीक है क्या निकालना है समय चाल हमें पता चल गया कितना है 10 meter per second दूरी कितना है 1000 समय कितना है समय निकालना है X 10 से 10 cancel X का value कितना आ गया 100 second 100 second option number D right होगा यदि किसी मानक इंजिनियरी की RX seat में 441 mm है तो इसकी लंबाई कितना होगा तो इसका लंबाई कितना होगा यह होगा 1189 1189 कुछ यहां पर मैं फर्मूला लिख देता हूँ जिसे देख लिजिएगा अगामे एक्जाम के लिए बहुत ही जरूरी होगा ठीक है अगर सब यह 0 लिखा हुआ है तो यह 4E breathe breathe into length यहां पर उसके बारे में बता रहे है ठीक है सारा जो unit होगा वे mm में होगा अगर A1 है थी कितना होगा 841 गुना 1189 ठीक है mm में है सारा A1 हो जाएगा तो यह हो जाएगा 594 इंटू 841 mm में A2 बराबर हो जाएगा A2 बराबर हो जाएगा 420 इंटू 594 ठीक है A3 बराबर हो जाएगा A3 बराबर हो जाएगा 297 इंटू 420 297 इंटू 420 और एफोर हो जाएगा एफोर बराबर हो जाएगा 210 गुना 297 297 एक बात यहां पर ध्यान दिजिएगा जिसका इसका फर्स्ट है उसका लास्ट हो रहा है जैसे 441 यहां आ रहा है फिर 594 यहां आ रहा है ठीक फिक 420 यहां आ रहा है फिर 297 यहां आ रहा है तो यह पहले का लास्ट और दूसरे का फर्स्ट होड़ा है तो यह फर्मूला है इंजिनिरिंग ड्रोइंग का लेकिन सारा दूरी क्या चीज़ में है एमेम का इसे याद कर लिजिए गा यह पूछेगा है ड्रोइंग अगर फूछेगा तो इससे कोसन रहेगा अगला कोसन चार अंकों की एक संक्या 11 से पुर्णत भी वाजित हो तो X-Y का मान क्या होगा 11 से कटने का नियम क्या है कि या तो दोनों संक्या के बीच का अंतर 0 हो या सम भी सम का अंतर कितना हो 11 हो तो उसी बेस में बन जाएगा या तो 0 हो या तो 11 हो तो क्या होगा X पलस 7 माइनस Y पलस 1 इसकल टो 0 होना चाहिए तो यह कितना होगा 7 पलस X इदार होगा Y पलस 1 यह होना चाहिए अब X माइनस y बराबर क्या हो जाएगा 7- e हो जाएगा e हो जाएगा 1-7 तो एक में 7 जाएगा कितना उचेगा 6 राइट एंसर क्या हो जाएगा 6 बाकी के कोस्टान हम लोग आगले किलास में देखेंगे तब तक के लिए जय हिन जय भारत